हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? आए हो सभी अच्छे होंगे और मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो स्वागत है आप सभी का मेरे और एक नए ब्लॉग में। तो आज हम जा रहे हैं मंदिर में और आज का मैं मौसम दिखाती हूँ आपको कैसा है। आज थोड़ा ख़राब हो रखा है। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं आप, मौसम ख़राब हो रखा है।
तो गाइज़ आज हम जा रहे हैं मंदिर में दर्शन करने के लिए। तो हमारी ताई जी और उनकी बेटी आई है chamba से, तो उनके साथ जा रही हूँ मैं भी आज दर्शन करने के लिए। तो हम निकल पड़े हैं घर से, तो हमारे साथ और भी कुछ लोग जा रहे हैं, तो आप सभी ब्लॉग में बने रहिएगा। तो हमारी यहाँ पे यात्रा शुरू हो चुकी है और आप सभी देख सकते हैं हमारे पांगी के संकरे रास्ते और जो बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। तो यहाँ से हम निकल पड़े हैं घर से। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं हमारे पांगी का जो व्यू है कितना प्यारा है और जो रास्ते हैं बहुत ही खतरनाक खतरनाक रास्ते हैं। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं नीचे कितनी गहरी खाई है। तो अभी हम निकल पड़े हैं माता जी के दर्शन करने के लिए यहाँ पे। तो गाइज़ अभी हम पहुँच चुके हैं सिद्ध बाबा जी के मंदिर में दर्शन करने के लिए। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कितनी प्यारी लोकेशन है और व्यू कितना ही प्यारा है यहाँ का, मनमोहक दृश्य है बहुत ही प्यारा। तो यहाँ पे हम सभी ने दर्शन किए बाबा जी के मंदिर में। तो गाइज़ यहाँ पे और भी चीज़ें आप देख सकते हैं। ये जो बड़े बड़े पेड़ आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये ठांगी के पेड़ हैं जो कि पांगी की ठांगी के नाम से बहुत ही ज़्यादा मशहूर है। यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं ये। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही प्यारे प्यारे फूल भी लगे हुए हैं यहाँ पर, बहुत अच्छे लग रहे हैं जो कि।
तो गाइज़ यहाँ पे मंदिर में दर्शन करने के बाद अभी चल पड़े हैं आगे को, अभी और भी आ रहे हैं पीछे।
तो गाइज़ यहाँ से दर्शन करने के बाद हम निकल पड़े हैं आगे माता जी के मंदिर में दर्शन करने के लिए। तो गाइज़ यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी बूंदाबांदी भी होने लग गई है। तो अभी यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं मंदिर में और हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो रही है और आप ऊपर देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है। और ये आप देख रहे हैं वहाँ पे ऊपर, तो हमें वहाँ पे पैदल जाना है और अभी हम निकल पड़े हैं पैदल। तो यहाँ से आप सभी देख सकते हैं कितना प्यारा व्यू है और वहाँ पे गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं।
तो गाइज़ आप सभी को इस मंदिर के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी दे देते हैं। तो ये जो मंदिर है मुख्यालय किलाड़ से 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो यहाँ तक आने के लिए गाड़ी से आना पड़ता है और थोड़ा बहुत रास्ता पैदल तय करना पड़ता है। तो गाइज़ इस मंदिर में दर्शन करने के लिए लोग जो है बहुत दूर दूर से आते हैं और ये जो मंदिर है बहुत ही शक्तिशाली मंदिरों में माना जाता है। इस मंदिर का निर्माण कब और किसने करवाया इसके बारे में तो कोई ठोस जानकारी नहीं है, पर यहाँ की जो परंपराएं हैं बहुत ही अनोखी हैं। तो इस गांव की एक और अनोखी परंपरा है, यहाँ पर एक बैल से खेती की जाती है जो कि अपने आप में ही अद्भुत और अविश्वसनीय है।
तो ये मिन्धल माता के साथ ही जुड़ी हुई है ये अनोखी परंपरा। तो आप सभी देख सकते हैं नीचे गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। तो बहुत ही प्यारा व्यू है यहाँ से। तो गाइज़ अभी हम जा रहे हैं मंदिर में अंदर। तो पीछे थोड़ी बहुत दुकानें हैं यहाँ पर। तो मौसम भी तो ख़राब हो रखा है, थोड़ी बहुत बूंदाबांदी भी शुरू हो गई है। तो अभी हम पहुँच गए हैं माता जी के दरबार पे। तो यहाँ से अभी हम अंदर जाएंगे, अभी हाथ वगैरह धो रहे हैं यहाँ पर हम। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ का जो व्यू है कितना प्यारा है। तो गाइज़ अभी हम अंदर माथा टेकने के लिए आ गए हैं, थोड़ी बहुत भीड़ हो रखी है यहाँ पर। तो गाइज़ अंदर की हम वीडियो वगैरह नहीं बना पाए क्योंकि अंदर भीड़ थी बहुत ज़्यादा। और आप सभी देख सकते हैं बाहर बारिश कितनी लगी हुई है, तो ज़्यादा हम कैप्चर नहीं कर पाए, तो थोड़ा बहुत कैप्चर किया। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर। और उसके बाद हम फिर निकल पड़े घर के लिए। और आप सभी देख सकते हैं बारिश लग गई है। और यहाँ पर भंडारे का भी आयोजन किया हुआ था, तो हम भी भंडारे का जो प्रसाद है वो ग्रहण किया और उसके बाद हम निकल पड़े घर के लिए।
तो गाइज़ दर्शन करने के बाद हम निकल पड़े घर के लिए। तो आप सभी को मैं दिखाती हूँ बाहर का जो मौसम है वो और भी ज़्यादा ख़राब हो गया था और बारिश बहुत तेज़ लग गई थी। तो यहाँ पर हम बड़ी मुश्किल से नीचे के लिए गए। तो गाइज़ यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं और गाड़ी में बैठ चुके हैं और निकलेंगे घर के लिए, क्योंकि आप सभी देख सकते हैं भीग गए हैं पूरी तरह से बारिश में। मेरा पूरा सिंदूर फैल गया था। और आप सभी देख सकते हैं बाहर का व्यू कितना प्यारा है। और हमारी गाड़ी के आगे ये एचआरटीसी की बस भी जा रही थी। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कितने खतरनाक रास्ते से गुजरते हैं।
तो गाइज़ माता जी के मंदिर से आने के बाद यहाँ पर हम एक और जगह रुक रुके। यहाँ पर बताते हैं कि ये जो पैर हैं यहाँ पे, ये भीम जी के पैर हैं जो कि अपनी माता जी के साथ यहाँ पर आए थे, जिन्होंने अपनी माता जी को यहाँ पर नदी से पानी पिलाया था। साथ ही में नदी बहती है यहाँ पर। तो यहाँ की जो इतिहास है वो मुझे भी इतना मालूम नहीं है। तो यहाँ के लोग बताते हैं कि यहाँ पर उन्होंने अपनी माता जी को रुक कर पानी पिलाया था। तो आप सभी देख सकते हैं साथ में यहाँ पे नदी है।
तो गाइज़ फाइनली घर पहुंच चुके हैं और भीग चुके हैं बहुत ज़्यादा। तो I hope आप सभी को ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।